हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है data validation. क्या है? Data validation. ओके, आपके स्क्रीन पे एक वर्कशीट मैंने ऑलरेडी क्रिएट करके रखा है। ओके, सबसे पहले क्लियर करता हूँ कि data validation है क्या। What is data validation in Microsoft Excel. Okay, simple way में अगर आपको क्लियर करूँ तो if you want to set, if you want to set any kind of restriction rule in Microsoft Excel, any kind of restriction rules in Microsoft Excel, in that time we are using data validation option. Okay, is a kind of feature. ये क्या है? एक फीचर है, एक ऑप्शन है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जो बेसिकली सबसे ज़्यादा यूज होता है डेटा एंट्री करते वक्त, ताकि जब आप डेटा एंट्री कर रहे हो तो आपका कम से कम मिस्टेक हो, कम से कम मिस्टेक हो, गलती होने के चांसेस बहुत कम होना चाहिए। डेटा एंट्री करते वक्त मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया है कि डेटा एंट्री करने का दो रूल होता है, एक रूल है एक्यूरेसी और दूसरा रूल है स्पीड, राइट। ये दो चीज़ बहुत मैटर करता है डेटा एंट्री करते वक्त। डेटा एंट्री करते वक्त ये दो चीज़ बहुत मैटर करता है। तो जो data validation वाला ऑप्शन है वो बेसिकली क्या होता है, आपके मिस्टेक्स को कम करता है कि अगर आप कोई एरर कर रहे हो तो वो आपको स्टॉप कर देगा, आपको एक पॉपअप मैसेज देगा कि आप जो एंट्री कर रहे हो वो गलत है। कैसे? रेस्ट्रिक्शन रूल के थ्रू। एज एग्जाम्पल देखो, आपको स्क्रीन पे यहाँ पे येलो सेल्स दिख रहे हैं, राइट। इस सेल्स में मैं बोल रहा हूँ, ऊपर में मैंने बोला कि एक रूल सेट कीजिए और रूल होना चाहिए अगर मेरा कोई यूज़र वैल्यू इनपुट करेगा वो बिटवीन वन टू हंड्रेड के अंदर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? बिटवीन वन टू एक से सौ के बीच। ओके, और ओनली जहां मैंने सिलेक्शन करके रखा है, यानी येलो डॉट दिख रहा है ना, येलो सेल्स, उसी सिलेक्शन के अंदर अगर मैं कोई भी वैल्यू पुट करूँगा वो बिटवीन वन टू हंड्रेड, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। ये रूल अप्लाई करने के लिए एट फर्स्ट आपको सेलेक्ट करना है सेल्स को जहाँ पे रूल अप्लाई करना चाहते हो। ऑलरेडी मैंने आपको बता के रखा है कि एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट कोई भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो, अगर यहाँ पे आप कोई भी फीचर का यूज़ करना चाहते हो तो at first you have to select the place और सेल्स और स्लाइड्स जहाँ पे आप वो अप्लाई कर रहे हो फीचर का। ओके, उस प्लेस को सेलेक्ट करो। मैंने सेलेक्ट कर लिया उस सेल्स को जहाँ मैं रेस्ट्रिक्शन रूल सेट करना चाहता हूँ with the help of data validation. Okay, सेलेक्ट करो, हेडिंग में आपको डेटा टैब मिलेगा, डेटा टैब में जाओ और देन उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा, ये देखो, ये जो पीछे देखा ना डेटा टूल्स के अंदर, this one is data validation. Okay, click करो, आपके सामने एक data validation का बॉक्स ओपन होगा। देखो एक मिनट और ओपन करता हूँ, लाइक दिस, दिख रहा है। सबसे पहले data validation का सेटिंग, देन उसके नीचे आपको क्राइटेरिया मिलता है। क्राइटेरिया का मतलब मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता रखा है। क्राइटेरिया का मतलब होता है कंडीशन। क्या कंडीशन? ओके, नीचे में अलाउ में वैल्यू पूछ रहा है कि आप data validation किस वैल्यू पे इनपुट करना चाहते हैं, यानी कौन से कैरेक्टर पे सेट करना चाहते हैं, कौन से वैल्यू पे। अब वैल्यू बहुत तरीके का हो सकता है, एग्जाम्पल वैल्यू नंबर पे हो सकता है, वैल्यू डेसिमल पे हो सकता है, वैल्यू आपका क्या हो सकता है, डेट का हो सकता है, टाइम का हो सकता है, ओके, इवेंट टेक्स्ट लेंथ का हो सकता है, राइट। आप अपने सेल्स में ऐसे भी सेट कर सकते हो कि कोई भी, कोई भी डेट पुट होगा वो 1 जनवरी से 1 जून के बीच में पुट होगा, ना उससे आगे ना उससे पीछे। ये भी आप with help of date set कर सकते हो। ओके, आप टेक्स्ट लेंथ सेट कर सकते हो हर एक सेल में। जैसे सपोज करो किसी सेल में आप पैन नंबर लिख रहे हो, क्या लिख रहे हो, पैन नंबर पे आप टेक्स्ट लेंथ सेट कर सकते हो कि इस सेल में एटलीस्ट 10 डिजिट का टेक्स्ट होना चाहिए, अगर नहीं होगा तो वो एरर दिखा देगा। ओके, अगर आप गलती से 9 डिजिट्स लिख के आगे बढ़ रहे हो तो आपको स्टॉप कर दिया जाए। ओके, मैं अभी होल नंबर ले रहा हूँ, क्यों? बिकॉज मैं नंबर पे सेट कर रहा हूँ। नीचे में क्या दिख रहा है, डेटा में, डेटा टाइप में मैं बिटवीन ले रहा हूँ बिकॉज मेरा क्राइटेरिया क्या है, 1 टू 100 बिटवीन। मिनिमम में मैं लिख रहा हूँ 1 एंड मैक्सिमम में लिख रहा हूँ 100। ओके, 1 टू 100 डन। अब देखो राइट साइड में आपको दो बॉक्स मिलते हैं, एक है input message and the second one is error alert. याद रखना है इग्नोर ब्लैंक्स में आप टिक करके रखोगे ताकि आपके ब्लैंक सेल्स को इग्नोर करे। ओके, एंड इनपुट मैसेज यानी एरर अलर्ट का मतलब मैं आपको भी समझा दूँ। इनपुट मैसेज का मतलब क्या होता है, मीन्स पॉपअप मैसेज जब आप वैल्यू इनपुट कर रहे हो उससे पहले ही आपको शो करेगा। वैल्यू इनपुट करने से पहले ही आपको एक्सेल मैसेज शो करेगा, पॉपअप मैसेज देगा कि इस सेल में ये डेटा इनपुट करना है, ताकि अगर कोई दूसरा भी डेटा एंट्री करे तो उसको पता चल जाए, राइट। तो इनपुट मैसेज में मैं लिखता हूँ टाइटल में, अ, इंफॉर्मेशन, क्या मेसन या इन्फो लिख दो। मैसेज मैं दे रहा हूँ input the value, input the value between one to hundred, one to hundred. ये पॉपअप मैसेज है, ओके, ये क्या है, पॉपअप मैसेज। अब आता है एरर अलर्ट। एरर अलर्ट का मतलब होता है जब आप मिस्टेक करोगे तब ये आपको बताएगा। मैंने दोनों दे दिया, ये मैसेज भी शो करेगा और एरर अलर्ट होगा तो गलती करोगे तब भी बताएगा, दोनों दे दिया, ठीक है। कोई कोई एक देता है, कोई कोई दोनों देते हैं। आप जो सेट करना चाहो सेट कर दो, मेरा सजेशन ये है कि दोनों दो, ओके। एरर अलर्ट में जाओ, एरर अलर्ट में देखो यहाँ पे स्टाइल्स मेरे वार्निंग, इंफॉर्मेशन, स्टॉप। मैं स्टॉप लिखता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ टाइटल में wrong data entered, wrong data entered, और नीचे में message input the value, the value, input the value one two between one to hundred. Then rule set. अब जस्ट ओके कर दो, क्या कर दो, आपको यहाँ पे देखो कुछ शो कर रहा है, देख रहा है, खाली इसी सेल में शो कर रहा है, info, input the value between one to hundred. बाहर में क्लिक करें तो शो कर रहा है क्या, खाली इसी सेल्स में। मैं, मैं यहाँ वैल्यू पुट करता हूँ, ठीक है, eighty nine, twenty one, thirty two, thirty two, one zero one, क्या शो कर रहा है? नहीं, सपोज करो आप कोई डेटा एंट्री करो जहाँ पे आप मार्कशीट का वैल्यू पुट कर रहे हो और मार्क्स होना चाहिए एक से सौ के बीच, या तो एक या तो सौ के बीच, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। गलती से अगर आप गलत डेटा पुट करते हो तो ये आपको स्टॉप कर देंगे। बेटा फोर्टी फाइव का नाइन्टी फाइव हो जाएगा तो कोई कॉल करके पूछने नहीं जाएगा इस साल मेरा नंबर बढ़ गया, पर फोर्टी फाइव का वन फोर्टी फाइव हो जाएगा तो पंगा है, क्योंकि पेपर तो सौ मार्क्स का था। पेपर कितने मार्क्स का था, आया समझ में? अब इसी रूल को अगर आपको क्या करना है, हटाना है, तो अगेन आपको कुछ नहीं करना, बस सेलेक्ट करो इस डेटा को, जाओ यहीं पे data validation में एंड then clear हो क्या, ओके दैट्स इट। अब एक सौ दो पुट करो, तीन सौ दो पुट करो, चार सौ दो पुट करो, सेट।
क्लियर है? वैसे नीचे मैं दो ऑप्शन आपको दिया हुआ है, ग्रेटर देन, लेस देन, ये आप लोग कर लेना वो। ओके, मैं ग्रेटर देन एक तो करके दिखा देता हूँ और देन इसके बाद ये वाला करूँगा, ठीक है। चलो, अगर ग्रेटर देन सेट करना है तो सिलेक्ट करें, then again data, data validation, okay, setting में आओ, मैं यहाँ पे रोल नंबर ही ले रहा हूँ, बट अब यहाँ पे ग्रेटर देन दे रहा हूँ, क्या दे रहा हूँ, ग्रेटर देन हंड्रेड। ये देखो ऑलरेडी सेट है, हाँ, ग्रेटर देन हंड्रेड। अब देखो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है greater than and greater than equal to का, क्या डिफरेंस अगर मैं सिंपल वे में समझाऊँ तो ग्रेटर देन का मतलब क्या होता है और ग्रेटर देन इक्वल टू का मतलब क्या होता है। ग्रेटर देन का मतलब हो रहा है कि अगर आप ग्रेटर देन हंड्रेड देते हो, क्या देते हो, ग्रेटर देन हंड्रेड, तो आपका जो रूल अप्लाई हो रहा है, ठीक है, वो क्या होगा, हंड्रेड वन से वर्क करेगा, हंड्रेड पे वर्क नहीं करेगा। आपने जो रूल अप्लाई किया है वो हंड्रेड वन से वर्क करेगा, हंड्रेड पे वर्क नहीं करेगा। बट वहीं पे अगर आप ग्रेटर देन इक्वल टू कर देते हो, क्या कर देते हो, इक्वल टू, तो वो हंड्रेड पे भी वर्क करेगा और हंड्रेड के ऊपर वाले वैल्यू पे भी वर्क करेगा। ये कंडीशन याद रख, छोटा सा डिफरेंस है बट बहुत काम का चाहिए। Difference between greater than and greater than equal to. वैसे ही लेस देन भी होता है, लेस देन इक्वल टू भी होता है। लेस देन में हंड्रेड पे भी वर्क करेगा, सॉरी लेस देन पे नाइन्टी नाइन पे वर्क करेगा, हंड्रेड पे वर्क नहीं करेगा। लेस देन इक्वल टू पे हंड्रेड पे भी वर्क करेगा, हंड्रेड के नीचे वाले वैल्यू पे भी वर्क करेगा। गॉट इट, क्लियर है? अच्छा, अब यहाँ पे देखो पैन नंबर का ऑप्शन मैंने दे के रखा है, ओके। यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, ध्यान दीजिएगा प्लीज। यहाँ पे मैं अप्लाई करना चाहता हूँ कि मैं कोई भी पैन नंबर पुट करूँ, ठीक है। तो पैन नंबर टेन डिजिट्स का होता है। अब मैं डेटा एंट्री कर रहा हूँ, क्लाइंट्स के पैन नंबर लिख रहा हूँ, ठीक है। लिखते लिखते अगर इन केस मैं कोई भी एक पैन नंबर गलत पुट करता हूँ, यानी नाइन डिजिट पुट करके मैं एंटर करके आगे निकल जाता हूँ, तो ये प्रॉब्लम है। तो मैं चाहता हूँ कि एक रूल अप्लाई हो यहाँ से यहाँ तक कि अगर गलती से मैं नाइन डिजिट से ज़्यादा या टेन डिजिट से कम पुट कर रहा हूँ तो मेरे को स्टॉप कर दे। तो वो कैसे करेंगे, सेलेक्ट करो, डेटा टैब में जाओ, अगेन data validation. यहाँ पे आप क्या लोगे, आप अब लोगे टेक्स्ट लेंथ, क्या लोगे यहाँ पे इक्वल टू क्या दस तो होना ही चाहिए, दस तो इनपुट मैसेज और एरर अलर्ट अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना, इनपुट मैसेज एरर अलर्ट अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना एंड ओके कर दो। क्या कर दो, ओके। अब सपोज करो मैं अपना पैन नंबर पुट कर रहा हूँ P O B P M nine eight five zero और एम लिखना था बट एम लिखना मैं भूल गया और मैं एंटर करके आगे बढ़ रहा हूँ और ये मेरे को स्टॉप कर दे, क्या कर देगा, बट अगर वहीं पे मैं पूरा पैन नंबर लिखता P O B P M nine eight five zero M और एंटर कर दी तो वैल्यू आ गया। डन है, कोई डाउट नहीं है, क्लियर है ना। चलो अब एक लास्ट टॉपिक, छोटा सा टॉपिक बचा था, वो है आपका डेटा वैलिडेशन का, जो है डेटा वैलिडेशन लिस्ट। आप लोगों ने बहुत जगह ये देखा होगा, कुछ इस तरह से जब फॉर्म फिलअप करते हो ना तो लास्ट साइड में, राइट साइड में एक ऐसा लिस्ट खुलता है, खुलता है, ये दिख रहा है एमपी, ये दिख रहा है जम्मू एंड कश्मीर, ये दिख रहा है कुछ इस तरह से। आप लिस्ट से सिलेक्ट कर लो, वो आ जाएगा। तो ये भी आप डेटा वैलिडेशन के थ्रू बना सकते हो। कैसे बना सकते हो, बहुत ईजी है। मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, इसको सबसे पहले तो वैलिडेशन हटा देता हूँ ताकि आप लोगों को करके दिखा पाऊँ। क्लियर आउट। देखो राइट साइड के बॉक्स में आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे मैंने बहुत सारे स्टेट्स का नाम लिख के रखा है ऑलरेडी, दिख रहा है ना आपको, स्टेट्स का नाम मैंने बहुत सारे लिख के रखा है। अब मैं यहीं पे उनका स्टेट्स लाना चाहता हूँ तो करूँगा क्या, मैं पहले वैलिडेशन लिस्ट को सिलेक्ट करूँगा, जाऊँगा डेटा टैब में, डेटा वैलिडेशन, ओके। अलाउ में मैंने एक लिस्ट का ऑप्शन यहाँ बताया नहीं था ना, लिस्ट पे क्लिक करते हैं और नीचे में जो सोर्स मिल रहा है ना, उस सोर्स वाले एरिया पे मैं जहाँ पे टाइप करके रखता हूँ अपना स्टेट ऑफ लिस्ट, उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। That's it, that's it. जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे, देखो बन गया लिस्ट, क्लियर है। या आप ऐसे भी कर सकते हो, इवन आप क्या कर सकते हो, आप सोर्स जो ये लोकेशन है यहाँ पे टाइप भी कर सकते हो, जैसे UP comma MP comma W B comma A P comma J and K comma. तो ये जो करोगे, ये ओके करोगे ना, तो बस देखो कितना ही लिस्ट आया होगा, ठीक है ना। ऐसे भी कर सकते हो। बेनिफिट ये है कि अगर इसको आप डिलीट भी कर, डिलीट करोगे तो यहाँ से डेटा हट जाएगा, बट ऐसे अगर टाइप करोगे जो मैंने दिखाया तो वैसे आपका लिस्ट हटेगा नहीं। क्या है, कोई डाउट नहीं है ना? चलो बढ़िया।